नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद। जैसा कि आप जान रहे हैं, जो लोकसभा के चुनाव परिणाम आ चुके हैं और ये चुनाव परिणाम कई मायनों में चौंकाने वाले हैं। सबसे पहले तो सत्ताधारी दल जिस तरह से 400 पार का दम भर रहा था, उसको जनता ने पूरी तरह से नकार दिया। और दूसरी तरफ जो मुख्य चुनावी मुद्दा भाजपा राम मंदिर को बनाने की कोशिश कर रही थी और उसी अयोध्या लोकसभा सीट पर भाजपा की हार हुई। लेकिन इस चुनाव में कई ऐसे नेता लोकसभा चुनकर पहुंच रहे हैं जिन्होंने अपने जीवन भर सड़क पर जनता के मुद्दों को लेकर लगातार संघर्ष किया है। तो एक बार कुछ चुनिंदा नामों को देखते हैं, ऐसे कौन लोग हैं जिन्होंने जमीनी संघर्ष के बदौलत दिल्ली तक का रास्ता तय किया है। सबसे पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले की नगीना सीट की, जो एक आरक्षित सीट थी, वहां से chandrashekar azad अपनी पार्टी आज़ाद समाज पार्टी के बैनर तले चुनाव लड़ रहे थे और उन्होंने इस चुनाव में अपने निकटतम प्रतिद्वंदी भाजपा के उम्मीदवार से लगभग सवा लाख से अधिक वोटों के अंतर से चुनाव जीता। चुनाव परिणाम कई मायनों में अहम थे क्योंकि देश भर में जहां दो गठबंधन आमने सामने थे, इंडिया और nda, जिस इंडिया का नेतृत्व कांग्रेस कर रही थी और nda का नेतृत्व बीजेपी कर रही थी, इन दोनों गठबंधनों से अलग एक आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर chandrashekar azad चुनावी मैदान में थे और जिस तरह से उन्होंने लड़ाई लड़ी और जीती, ये दिखाता है जो वो अपने जन आंदोलन और पिछले समय में किए गए उनके आंदोलनों के दम पर जनता उनके साथ है और उसी जनसमूह के साथ वो ये चुनाव परिणाम दिख रहा है। इंडिया gatbandhan के प्रत्याशी जहां तीसरे नंबर पर रहे, वहां nda के उम्मीदवार दूसरे नंबर पर थे और उसी बसपा, जो कि बसपा बहुजन की राजनीति करने के लिए जानी जाती है उत्तर प्रदेश में, वो चौथे नंबर पर थी। तो ये दिखा रहा है जिस तरह से सिर्फ आप किसी बहुजन की राजनीति के नाम से नहीं जीते जीतेंगे, अब आपको जमीनी संघर्ष के बदौलत ही जनता आपका साथ देगी। और चंद्रशेखर रावण खास तौर पर पिछले कुछ सालों में जिस तरीके से दलित और पिछड़े समाज की आ-, बुलंद आवाज़ बनकर उभरे हैं, लगातार उनके हर सवाल को लेकर वो मुखरता से बोलते आए हैं और वो पहली बार चर्चा में तब आए जब 2015 में भीम आर्मी के बैनर तले उत्तर प्रदेश में दलित समाज के सवालों को लेकर आंदोलन शुरू हुए। उस आंदोलन में कई बार हिंसक आंदोलन हुए और उसके कारण उन पर जेल भी जाना पड़ा और उन पर एनएसए जैसे कठोर कानून के तहत कार्रवाई हुई और उनके, उनके और उनके लोगों पर कई दंडात्मक कानून, अ, कार्रवाइयाँ हुई, लेकिन वो अप-, अपने आंदोलन से और अपने संघर्षों से पीछे नहीं हटे और इस तरह के संघर्षों का लगातार हिस्सा रहे। और उन्हीं संघर्षों का परिणाम था जो लंबे समय तक उत्तर प्रदेश में बहुजनों की राजनीति का दावा करने वाली और बहुजनों के आंदोलन का नेतृत्व करने वाली मायावती और उनकी पार्टी बहुजन समाज पार्टी इस बार प्रदेश में जहां शून्य पर रह गई, वहीं आज़ाद समाज पार्टी, जिसका संगठन और विस्तार बहुत उस तरीके पुराना नहीं है, और चंद्रशेखर जैसे युवा नेता के तौर पर लोकसभा चुनाव में इस तरह की जीत एक मैसेज भी दे रहा है। कई राजनीतिक पंडितों का यह मानना है जो चंद्रशेखर रावण एक तरीके से बहुजनों की राजनीति के झंडा, जो बहुजन समाज पार्टी और मायावती को हाथ में या उनके साथ चलने की बात थी, उसको अब चंद्रशेखर रावण अपने हाथों में लेकर आगे चल रहे हैं और ये बहुजनों की राजनीति के खासकर उत्तर प्रदेश के हिस्से में एक बड़े नेता के तौर पर उभर रहे हैं और एक तरह की दलित राजनीति के एक बड़े चेहरे के तौर पर चंद्रशेखर सामने आए हैं। और चंद्रशेखर की जीत एक बात स्पष्ट है, आप सत्ता के साथ जनता के मुद्दों पर जो लोग आपको चुनाव में वोट देते हैं उनके सवालों पर अगर आप चुप रहेंगे तो आपकी स्थिति बहुजन समाज पार्टी जैसी उत्तर प्रदेश में होगी। और दूसरी तरफ अगर अपने समाज की आवाज़ को ईमानदारी से और मुखरता से उठाएंगे तो आप chandrashekar azad जैसे नेता के तौर पर उभरेंगे और देश भर में एक उनकी एक इमेज बनी है, उसी का नतीजा है जो ये चुनाव परिणाम हमें दिखा रहा है। इसी तरह दूसरे बड़े नेता हैं जो ज़मीन पर संघर्ष करते हुए दिल्ली की तरफ आए हैं, वो हैं amra ram. Amra ram एक बड़े किसान नेता हैं, खास तौर पर राजस्थान के अंदर वो किसान आंदोलन को लड़ने और जीतने के लिए लगातार जाने जाते हैं। उनके नेतृत्व में जितने भी आंदोलन लड़े गए लगभग सभी उन्होंने जीते हैं। amra ram छात्र जीवन से ही स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया, जो कि माकपा की छात्र इकाई है, उससे जुड़े रहे। उसके बाद वो, अ, माकपा के बैनर तले ही कई विधानसभा के चुनाव भी लड़े और जीते और छात्र संघ के चुनाव भी जीते हैं। इसके अलावा अखिल भारतीय किसान सभा, जो कि माकपा से ही संबंधित एक किसान संगठन है, उसके राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी हैं और उनके नेतृत्व में राजस्थान में खासतौर पर कई आंदोलन किसानों के हित में लड़े गए, जैसे बिजली का आंदोलन, प्याज किसानों का सवाल हो या बीमा कंपनियों के खिलाफ जिस तरह से बीमा कंपनियां किसानों को लूटने का काम कर रही थी उसके खिलाफ आंदोलन लड़े और जीते। और ख़ास तौर पर जब पिछले कुछ साल पहले केंद्र की सरकार एक तीन विवादित कृषि कानून लेके आती है, उसके खिलाफ देश भर में किसान गोलबंद होते हैं और दिल्ली की सीमाओं को चारों तरफ से घेरते हैं, उस आंदोलन का एक प्रमुख चेहरा amra ram भी थे और उनके नेतृत्व में राजस्थान हरियाणा बॉर्डर पर एक साल से अधिक आंदोलन चलाया गया। अंततः सरकार झुकी और उस आंदोलन में भी amra ram और उनके किसान संगठन संयुक्त किसान मोर्चा की जीत होती है। इस तरह के आंदोलन के लिए लगातार चर्चा में रहे amra ram. कई लोकसभा चुनाव लड़े, वो किसी कारणों से दिल्ली तक पहुंच नहीं पाए और लगातार उस इलाके में चर्चा होती थी जो अमरा इस बार दिल्ली जाएगा,
अमरो मेरो दिल्ली जाए रियो, अमरो मेरो दिल्ली जाए रियो।
लेकिन नहीं पहुंच पाते थे। लेकिन इस बार अमरा फाइनली 2024 में दिल्ली आ रहे हैं। जो सड़कों पर किसान और मजदूरों की एक बुलंद आवाज़ थी वो दिल्ली के संसद तक पहुंच रही है। अब बात करते हैं बिहार की सबसे हॉट सीट्स में से एक काराकाट की। हालांकि वहां पे कोई बड़े नेता आमने सामने नहीं थे, लेकिन वहां पर जिस तरीके से पवन सिंह, जो भोजपुरी एक सिंगर हैं और स्टार हैं, उनके जाने से वो चुनाव एक तरह से ग्लैमर हो गया और सोशल मीडिया पर उसकी बहुत चर्चा थी, क्योंकि उन्होंने भाजपा से बगावत करके उस सीट पर चुनाव लड़ने का फैसला किया था। वहां से चुनाव लड़ रहे भाकपा माले के नेता राजा राम जी, राजा राम शुरुआती दिनों से ही किसान आंदोलन का एक प्रमुख हिस्सा रहे हैं और जो किसान संघर्ष समन्वय समिति है उसके झारखंड और बिहार के वो संयुक्त रूप से नेतृत्वकारी साथी रहे हैं। इसके अलावा वो अखिल भारतीय किसान महासभा के भी राष्ट्रीय सचिव हैं। उनके नेतृत्व में उस इलाके में लगातार किसानों के सवालों को लेकर आंदोलन लड़े जाते रहे और जीतते रहे। वो बिहार के अंदर किसानों के और ख़ासतर गरीब छोटे किसानों के लिए मजबूत नेता के तौर पर, मजबूत आवाज़ के तौर पर रहे हैं। लेकिन पिछले कई चुनाव वो भी लोकसभा के लड़े, लेकिन वो किसी कारण से जीत नहीं पा रहे थे। लेकिन इस बार उन्होंने जहां एक तरफ भोजपुरी स्टार पवन सिंह को हराया, दूसरी तरफ nda के घटक उपेंद्र कुशवाहा, जिसके लिए पूरी nda ने ताकत लगाई, पूरा सरकार और प्रशासन के साथ वहां प्रचार किया गया, उनको भी शिकस्त देते हुए ये चुनाव राजा राम ने एक बड़े मार्जिन से जीता और एक बिहार में गरीब किसानों की आवाज़ अब दिल्ली पहुंच रही है और संसद में जो बिहार का किसान या मजदूर की आवाज़ दबी रहती थी, नहीं पहुंच पाती थी, उम्मीद की जानी चाहिए जो राजा राम जी से लोगों पहुंचने से उनकी आवाज़ भी देश की संसद में पहुंचेगी। और एक अन्य सीट राजस्थान की ही है बांसवाड़ा, जहां से राजकुमार रोत एक युवा सांसद के तौर पर चुनकर दिल्ली आ रहे हैं। राजकुमार रोत भारत आदिवासी पार्टी के नेता हैं और वो अभी वर्तमान में राजस्थान के ही सीट से विधायक भी थे। सबसे कम उम्र के विधायक बनने वाले में उनका नाम है और वो आदिवासी समाज के सवाल पर लगातार मुखर रहे हैं, आंदोलनों का हिस्सा रहे हैं, चाहे एस सी एक्ट में बदलाव की बात हो, उस आंदोलन का हिस्सा थे। इसके अलावा इस चुनाव में भी उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी जो भाजपा के थे उनसे उन्होंने लगभग ढाई लाख के अंतर से चुनाव जीता है। चुनाव जीतने के बाद उन्होंने कहा ये चुनाव एक तरीके से तानाशाही के खिलाफ जवाब था। वो भी इंडिया gatbandhan के समर्थन से चुनाव लड़ रहे थे और भारत आदिवासी पार्टी पिछले कुछ समय में खास तौर पे राजस्थान के कई हिस्सों में मजबूती से चुनाव लड़ रही है और पिछले विधानसभा चुनावों में उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया था। इसी के साथ लोकसभा सीट पर भी जिस तरह से जीत हुई है, ये दिखा रहा है जो जनता के बीच में संघर्ष करने वाले हर उम्र हर वर्ग के तबके को जनता पसंद कर रही है और लगातार उन्हें सदनों के अंदर भेज रही है। तो अब ये उम्मीद की जानी चाहिए जो सड़क पर संघर्ष लड़ रहे थे अब उनको संसद तक पहुंचाने का काम जनता ने किया है। उम्मीद की की जानी चाहिए जो आवाज़ें सड़कों पर बुलंद थी अपने अपने समाज के लिए, अपने अपने वर्ग के लिए, वही बुलंदी से आवाज़ संसद भवन के अंदर भी उठेगी और उनके हक में और उनके पक्ष में नीति और कानून बनाएगी। अभी के लिए बस इतना ही। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।